साथियों, NDA की एक और विशेस्ता रही है, जब हम विपक्ष में थे, तब भी हमने हमेशा सकारात्मक राजनीती की, हमने कभी नकारात्मक राजनीती का रास्ता नहीं चुना, हमने लोकतंतर को मजबूत करने के लिए, अपना हर दाइत्वन निभाया, हमने विपक्ष में रहकर सरकारों का विरोध किया, उनके गोटालों को सामने लाए, लेकिन कभी जनादेश का अपमान नहीं किया, हमने सरकारों का विरोध करने के लिए, कभी भी विदेशी मदद नहीं मांगी, हम विपक्ष में रहें, लेकिन हमने देश के विकास में ना रोडे अठकाएं और ना ही रुकावट बने, आज कल हम देखते हैं कि केंद्र सरकार की योजनाओं को विपक्ष की कई राज्य सरकारे अपने यहां लागू नहीं होने देती, अगर यह योजनाओं लागू होती भी हैं, तो उन्हें रफ्तार नहीं पखड़ने दी जाती, यह लोग सोचते हैं कि अगर उनके राज्यों में गरीबों को केंद्र की योजनाओं का लाब मिल गया, तो कैसे काम चलेगा, उनकी राज्यों की कैसे चलेगी, मुझे आद है, गरीबों के घर के लिए, हर गर जल के लिए, आईश्मान भारत योजना के लिए, कितनी ही बार विपक्ष के मुख्यबंत्रियों को मुझे चिठिया लेखनी पड़ती है, लेकिन ये लोग गरीब के कल्याण को भी राजनितिक नफा नुक्सान से ही तोलते रहे, साथियों, जब गठ बंदन सत्ता की मजबूरी का हो, जब गठ बंदन ब्रस्टाचार की नियत से हो, जब गठ बंदन परिवारबाद की नीति पराधारित हो, जब गठ बंदन जाती वान और छेत्रबाद को ध्यान में रक्कर किया गया हो, तो वो गठ बंदन देश का बहुत नुक्षान करता है, 2014 से पहले की गठ बंदन सरकार का उधारण हमारे सामने है, तमाम उठा पटक के बीच वो गठ बंदन सरकार किसी तरह अपने 10 साल ठीच पाई, लेकिन देश को क्या मिला, प्राइम मिनिस्ट्रियर के उपर भी एक आला कमान, पॉलिसी पैरालिसीस, निर्णे लेने में अक्षमता, भांती भांती के पावर सेंटर्स, अव्यवस्ता और अविश्वास, खींचतान और करप्षम, लाखों करोडों के गोटाले, आपको याद होगा, जब भी पिछली सरकार के कुशासन पर समाल उड़ते थे, तो गटबंदर की मजबूरिया गिनाई जाती थी, बहाना ये की, गटबंदर के कारण, क्रेडिट लेने के लिए, तो हर कोई आगे आता था, लेकिन जैसे ही कुछ गडबर होती थी, तुरंत अपने सयोगियों पर दोश मण दिया जाता था, हम सवभाग्य शाली हैं, कि NDA की स्थिती इससे बिलकुल विप्रित है, अलग है, हमारे लिए, गटबंदन मजबूरी का नहीं, बल्कि मजबूती का माध्यम है, NDA कोईलेशन कंपल्संस का नहीं, बल्कि कोईलेशन कांट्रिबूशंस का प्रतीख है, क्रेडिट भी सबका है, दाहित्व भी सबका है, NDA में कोई भी राजनितिक दल बड़ा और कोई भी राजनितिक दल छोटा नहीं है, हम सभी एक लक्ष के लिए आगे बढ़ रहे हैं, आपने देखा है, 2014 हो या फिर 2019, भाजपा को भहुबत से अधिक सिटे मिली, लेकिन सरकार NDA की ही रही, NDA की भागिदारी बनी रही, भाजब बनीतिक दल बनीतिक दल बनीतिक दल बनीतिक दल देखा हैं,